अधरी गैचे, सौप्रसान, आप्रान सुपानी, नौसर्जन मुझिनात्ता प्रनेता, आधर रिविया, प्रदेश्प्रमुक्ष्री परशी जोलंगी, समगिने मुझिनात्ती गंचा अधी, अधर बुझराप्वाणा के आपनेता, आधर रिविया, परबुझराथना, प्रमुक्रों नौसर्जन मुझिनात्तौं। प्राउल जी तुम आगे बड़ो सोन्य गांदी सर्दार पड़ेट बबाबासाब मेरेटर राउल जी आपागे बड़ेटर राउल जी आपागे बड़ो ढालागे बड़ेटर पुरिवेंग पते जाकिरुषन्चोबा लक्ष्मी करन्ची देसाइं पसीबें ठाकोर गोपल्सी आडोड राजणरसी कुपावत कंबलेंद रसी पुवार राजुबाई पारगे शूर्य दावी रामाजी ठाकोर खोड़ा जी भाई दरबार ठाकोर अ पुष्पावे डाभी लाल जी बाई देशाए यह मनू संचालन करी रहाए छे राउल जी आप आगे बड़ो नव सर्चन गुज्राद नव सर्चन गुज्राद अवे अपनास उत्तर गुज्राद माधी राउल जीने स्पुरुती चिन्न अप्पा माटे ठाकोर समाजवती बर्देव जी ठाकोर और रंगा जी ठाकोर स्पुरुती चिन्न अरपन कर से आधर्म्यान आपना गुज्राद नी संस्कुरुती ए उजागर करता बिवित स्पुरुती चिन्नों आप्प सव वती अईयां बारा फर्ति आप्पा माँ उस्षे आधर्म्या राउल जी आप सव ने संबोध आवया छे अटली जंगीव मेतनी में आप सव आवा तड़काम अपन यां उपस्तिक चो बल्देव जी ठाकोर रंगा जी ठाकोर पातिदार समाज तरब थी जीवा भाई पतेल अन्य डॉक्टर जीतु भाई पतेल अपना खेडू तोनू राउल जी आ भागे बड़ो ओम्या माताजी नी मुर्ती स्मुरूती चिंदा दलिज समाज ना आगेवान मनी भाई वागेलाना रमेश चावडा मनी भाई वागेला रमेश चावडा अन्य त्यार पजी गुलाब खान राईमाने वजिर खान जी लगुमती समाज ना गुलाब खान राईमाने वजिर खान पठान आदी वासि समाज ना अश्विन भाई कोट्वाल गान्थी भाई कराडी बाई अश्विन गाडवाल गान्थी भाई कराडी आदी वासि ताली माल्दारी समाज मादी गोवाई रबारी ने रगु भाई देशाए रहूल जी ये बागे बढ़ो चाउद्री समाज मादी अमीद भाई चाउद्री ने रेखा चाउद्री अमेज चाउद्री रेखा चाउद्री चाउद्री समाज तरब थे रहूल जी आप आगे बढ़ो अवे नस्य आई अन्य यूद्ध कॉंग्रेस तरब थे स्वरुती चिन्द गुलाब सी राजपूद आधिद्यसी गोहिल आधर ने विदान सवा कॉंग्रेस पक्सटानेता मुरुपी बापू संकरसी जी वागे लाना उत्वोधन करवा आमंत्र ना पूछू अपड़ा वच्चे खास दिल्ली थी सौने मर्मा पधारेला कॉंग्रेस पार्टे ना उपाद ज्यक्ष मन्य राहूल जी पजयात कॉंग्रेस ना ज्यक्ष मन्य भरशी बाई मान्य मुकुल वास्निक जी बदा आगेवानो आप सव बेकल्लाग थी राहूल जी ने जोवा सांभरवा उपस्तित भाईयों बैनों राहूल जी अम्दावाद उतरतानी साथे उन्जा मा उम्याना दर्शन करवा जहूं से अने सीधा गुजरात मा पग मुक्तानी साधे अम्दावाद थी उन्जा मा आने उन्जा मा माताजी ना चरणों मा आर्थी उतारी पुजारी ये प्रसादी आपी ये मने सरस्मजानों कवर छत्रा आप्यों अशिरवाद आप्या कि तमारा मंदनी इच्छा होए पूरिधा आए मैं पान माताजी ने प्राथना करी हे मा उम्या साहिबना वाईदा मा खाली अठवाडियों बाकिस है पहली जान्यों आरी बेहजार सत्तनों नवो सुरज उक्ष है ए वखते कमशेकम देश अने गुजराती प्रजा के बैंकों माने एटियेम मा लाइन मा उभी हो एने हिम्मत मरे एना पग ठामला जवा थाए तो पन मजबूत आए थी उभारे अने पचास दिवस ना वाइदा पची आ गुलाबी गैंग नी करेली गुलाबी क्रांती नी बेहर जानी नोटो पांसोनी नोटो नी रेलम छेल थाए न प्रजा मजा करे एवा अशिर्वाद मा बदायने आप आपों एवी मेपन प्रार्थना करी अहीं बेह मुद्णा माते खाली बात करीश अपड़ा मैसाना जिल्लाना बडा प्रदान बन्या अडी वरस थिया चेल्ला बार वरब्य लगवक बार वरस थी अने बाज़ापन सिधा पांस साथ वरस थी एले पंदर वीस वरस थी वज़ात मां बीजेपे नू साशन दिल्ल कि मां अडी वरस थ्या प्रजा इसाब मागेश शूथू तमारा वालदाओनू शूथू तमारा वचन ओनू अनू अम बेम बुद्णा जे लोकों नी लागणियो चंचेडवा माते जे मने कीदू से है कि मैं गरबार सोडी ने निकरी जोश खबे जोलो भराई ने निकरी पड़िश औने विरोधियो मने मारी नाक से मारी नाक से तमे उशू पाप करूँ के विरोधियो तमने बारी नाक है न मारी नाक है कोई नवरुण ही तमने मारी नाक हुआ ने बारी नाक हुआ माटे तमे तमे कयो क्याक करेओ तमे तो घरबार जारे छोडियो उशे त्यार चोड़ो रूप्यानी प्रोपर्टी छोड़ी, सर्डार साहेब धिक्ती बैरिष्टरी छोड़ी औने इंदिरा बेन घादी औने राजीव घादी ये आग दुनिया छोड़ी शहीद बनी गया देश बचावा माते इंदराजी नी शहीदी राजीव जी नी शहीदी तमें करेंगा करेंगा त्यांक तो भग्वान बुध्य करेंगा त्यांक तो बगवान क माविरे करेंगा करेंगा तंम के व ठ्याक करेंगो आन्य देश नी परजाई सिचके तमें जोलो पेरि ने नीकरी जाओ अ fåttे आयो तो अलत्या देश कुझनिा अन्य dustyprises भगबधरें लग श् वाड़े गईश बयादों ने घर्नु गर होए फिच पगारवारी नोकरी नो सवाल होए विजरी नो सवाल होए चार लाख कता वजयारे खेडूतों नी विजरी नो कनेक्षन नमरत हुए ऐ वाठ अने तो आंगर गरेश फरक्ष्ण आगामी दिवसों मां वैकारों नो हामी बनीने बैकार ने नौकरी या बैकारी भथ्थूं खेडूते समय बदरी ते राइट कनेक्शन मड़े अमारी बैनों ने घर नू घर मड़े फिक्स पगार वारा लोकों ने नियमित नौकरी मड़े अने एक लाजवा बुद्धा से एम बुद्धा ओ आगामी दिवसों मा कि दुएमनी आशा अपेक्शाओ पूरी करवा माटे हो गुवानों छो अने छेल्ले राहूल जी नो क्रेज में जोयो उन्जामा जो आनिया बैनो कलाको थी लाइन मा उबा राहूल जी राहूल जी आ आ आ आ राहूल जी आ राहूल गांदी एक बाजू निरा अभिमानी व रोश नहीं द्वेश नहीं मैं एक दिवस पूछू एमने राहूल जी तमने कई थाय से आना माटे तके ना जे मानास जे आवतिकालनू भविश्च छे जे लोको मोदी हायाय करे तो ना पाड़ेक ना अपना बड़ा प्रदान छे अन ये पाटिन ये मानास ये राहूल गा ऐसे ना खर्ची ने एमनी इमेज त्वडवानो परेयतना बड़ मास लोगो करी रासे रैसाओ देश तो तमना रदे मास लोको जा रदे मास आप पबलीक आदेशती सावसों करोर नी प्रजा मा ऐमनी इमेज से तमना सोशल मेडिया ना भडूती लोको दी आई मेज नहीं तरफ तमें जोई रहा है छो दांडी आत्रानों एक छित्र एना अमारा कन्विनार आधर्निया मुकुल वास्तिक जीकों मैं आमंत्रित करता हूँ हिंदुस्तान का भविश्य और कॉंग्रेस के माननिय उपाध्यक्ष राहुल गांधी जी गुजरात प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भरत सोलंकी जी कॉंग्रेस विधान मंडल के नेता शंकर सिंग वाघेला जी मदुसुदन मिस्त्री जी सिदार्थ पतेल जी गोहिल जी अश्विनी सिक्री जी इर्शाद भाई अर्जुन मोडवाडिया नरेश रावल तुशार भाई यहां पर उपस्तेत कॉंग्रेस के सभी वरिष्टनेता भाईयों बहनों और नौजवान साथ्यों गुजरात के इतिहास में लिखा जाएगा कि आज जो महसाना में राहुल गांदी की जो जनसभा हुई उसने गुजरात का नए सीरे से इतिहास लिखने का काम कर दिया दूर दूर तक जहां तक नजर पहुचती है वहां तक लोग ही लोग नजर आते मैदान में ही नहीं बलकि घरों की च्छतों पर लोग ही लोग Hier जो प्रेम यहां पर नजर आता है राहुल जी की प्रती मैं समझता हूँ कि हम उसे कभी भी भुला नहीं सकते पिछले सालों में गुजराच से एक आवाज उठी थी हिंदुस्तान को गुम्रह करने की कोशिश करी कुछ ऐसे वदे करे कि लोग कुछ समय के लिए गुम्रह हुए लेकिन धाई साल में कानून का शासन नहीं लोग तांत्रिक तरीके से सरकार का काम नहीं होता संसत को चलने नहीं दिया जाता और मीडिया के उपर एक अंकुष लगा के रखा है न्याए पालिका पर भी किस किस तरह की कोशिश होती वो हिंदुस्तान की अवाम ने देखा है और ये वहीं लोग है जो कहते हैं कि कॉंग्रिस ने पिछले सालों में कुछ नहीं किया अरे जिनों ने हिंदुस्तान के लिए अपने जान की कुर्बानी दी उनसे वो लोग पूछते हैं जिनों ने अपने खून का एक कत्रा तक नहीं दिया वो कॉंग्रिस से हिसाब पूछते हैं मैं समझता हूँ अब मौका आ गया है ठान लो कमर कस के बांद लो आज जो यहां से शुरुआत होगी जो आवाज यहां से उठेगी वो गुजरात के कोने तक पहुझे की एक और आवाज होगी राहूल गांधी जिन्दाबाद और दूसरी तरफ आवाज होगी किसान विरोदी नरेन रमोदी नहीं चलेगा नहीं चलेगा उठने तो यह आवाज दूर दूर तक पहुझने तो बदल दो यहां का शासन और एक नई शुरुआत करके दिखा दो बह बहुत धन्यवाद हुआ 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 है हुआ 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 ह प्रदेश प्रमूख आपने संबोधन करसे अल इंडिया कॉंग्रेस न उपाध्यक्ष आदेश न रास्टिय नेता लोग लाडिला आदेश न उबविश्य एवा सन्मानी राहुल जी विदान सभा कॉंग्रेस पक्षना नेता आदेश शंकर सी जी मामंत्री आदेश मुकल जी मदु सुधन भाई अर्जुन भाई सिद्दार्थ भाई शक्ति सी भाई मंज पर बेटेला सव आगेवानो अने आठली गर्मी मा तड़का मा राहुल जी पर प्रेम वर्सावता मारा भाई यो बेनों और युवान दोस्तों भारती जनता पार्टी ना नेता हो राहुल जी ना आवा पर बफाट पर बफाट पर बफाट करे जाए कारण के भारती जनता पार्टी ना नेता हो डगाई गया शे डरी गया शे अवे एमने पन एवात नी प्रतिती थेई गयी छे के राहुल जी एने देशनी प्रजा बव माना पेशे सम्माना पेशे इज्जता पेशे तेम ने सांबढ़वा तेम ना विचारों माते हमेशा तयार रिच्टा ना लाल्चु भारती जनता पार्टियों ने एक खबर न थी के राहुल जी ने बड़ा प्रदान थवु होत तो यूपी ए ना सरकार ना समय डॉक्टर मनमोंसी जी ये वारम वार कही हो तू के राहुल जी आप देश के प्रदान मंत्री बनो लेकिन राहुल जी ने ये सोचा कि मुझे ये देश की जनता के बीग जाना है उनके दुख सुख को समझना है और महात्मा गांदी से लेके ये नए मौडन इतियास में भारत के लोगों का बविश कैसे उज्वल करना है गांदी परिवार ये बलिदान अने त्याग नो परिवार छे महात्मा गांदी नुखुन करिवा भारती जनताना आरेसेस वाडा होए इंदी राजी ने गोडियोती विंदी नाक्या राजी जीवे देश नी एकता अखंडित्ता माटे बलिदान आप्यु जो राहुल जी देश ना वड़ा प्रदान होत तो जे काश्मीर नो प्रश्न आजे गुचवायो छे ए प्रश्न गुचवावाने बदले ए प्रश्न नो निराकरनावी होत भारत पाकिस्तान ना सबंदो मा पाकिस्तान ने जबर्जयस खबर पड़ी गई होत चीन ने जर्बातोर जवाब आप्यो होत अन्या देशनी आंतरिक परिस्तिती चे जे मजबूत होत जायरातों ना राजने बदले पबलिसीटी ना राजने बदले नकर राज होत के जमा युवानों ने रोजगारी युवानों ने काम अन्या देश खुश्खाल होत अ देश मा वर्साज सारो पड़ियो कुरूल ओयल ना भाव विश्व मा बहु ओचा रहा त्यारे ये संजोगों मा भारती जन्ता पार्टी ना वड़ा प्रदान मोटी मोटी वातों करे हुँ उत्तर गुजरात नी धर्ती ने प्रणाम करूछू ए प्रणाम एटला माटे करूछू के उत्तर गुजरात ना तमाम जिल्ला पंचायत तालुका पंचायत मा भारती जन्ता पार्टी नो सफायो करी ना क्यों जारे महसानामा सच्बावना सभामा तत्कालीन वड़ा प्रदान मुख्य मंत्री आवे आता पचीस सो करोड रूप्या नी वात करिया थी महसानामा आवे एटले एमके नडमा थी तम्मे तूड ओईल मरसे तमारे खेती करवानी जरूर न थी बनासकांटरा जाये त्यारे एमके के अवे तमारों बटा को आव मशीन मा आब आजू नाक जो वीजी बाजू थी एनी कातरीन वेफर थे ने निकड़ शे तमारों बटा को मणना भावे नहीं अवे सौ ग्राम ना भावे वेचासे सवनी योधना थी सवरास्तना लोकों ने छेतर्या कलप्रसर योधना नी वाद करी वाइबरन गुजरात ना ताइफाओ कर्या चुम्ब ते लाख करोड रूपिया ना एमोईउ कर्या हा पर पचास लाख लोकों ने राजि रोजी आपवानी वाद करना रा भारती जन्ता पालटी वाड़ा लोको आजे गुजरात मां पचास लाख बेकार से अने हमना जे परिस्तिति थई चैनाकी वधारे मां वधारे लोकों बेकार थता जाय शे कडिया सुथार प्लंबर टर्नर फीटर मिकेनिक सर्विस इंडस्ट्री मा अने आजे पईसा चे अमना वाइबरंट गुजरात आवानुचे आ जान्युआरी महिना मा उद्योग पतियोंने मुडी पतियोंने बोलावा माँशे मौयू करवा माँशे 30 लाख न जे उद्योग मुडी पतियों ए आ देश नी मुटी मुटी बैंको रास्टी टूथ बैंको नी एनपीय करी छे एकला SBI, State Bank of India नी पांच लाख करोड नी एनपीय करी छे जे पैसा गरीब लोको ना डूबी गया छे ए डूबी गयेला पैसा एनी उपर वदारानों आ मुडी पतियोंने मदद करवानी वाद छे गुजरात ना सव समाज ना लोको दुखी छे, मैलाओ दुखी छे, फिक्स पगारवाणा दुखी छे, कॉंट्राक पद्धती, आउट्सोर्सिंग, सिक्षन खाता ना लोको भी दुखी छे राजकी रीते भारती जन्ता पार्टी बगवाई गेचे, वेली चूटनी लावानी वातों करेजे पाचा गबराई जाएचे अमना सर्वे आवयो, तो एमा एम कहूँ के एंसी बेठको भारती जन्ता पार्टी न मर्षे एड़ले पाचा एम विचार करेशे के हवेशू, बीजी महत्वनी बाबते के आनंदी बेन मैला हता, पाटिदार हता, अने वड़ा प्रदाना मानी था पण हता अने तेहम छता एम ने बदली काड़ी ने विजेव भाई रूपाणी ने लिया आवगा, बड़ विजेव भाई रूपाणी ने बदलवानी वात पण हमनी सिबी रोमा आजे चोरे ने चवटे चर्चाईश। एक मुख्य मंत्री बदले आपी जा मुख्य मंत्री बदले आत्री जा मुख्य मंत्री बदले एवी परिस्तिती छे त्यारे जात जात नी जायरातों करी ने लोकों ने छेतरवा माटे नो प्रहत्न करवा माँ आवी रहो छे मारी तो आपने एज मिनन्ती छे का सरकार जे नानी मोटी जायरातों अमना करे छे एमा एक वदारानी जायरात एपन करे क्या वे तो जी एस्टी आवा नो छे तो वेट नाबूत करी ना खे तो पैट्रोल ने डीजल ना भाव जेव सित्ते रूपिया छे एना ती 55 रूपिया ठाहे जया अने लोकों ने सस्टू पैट्रोल ने डिजल मळे या फर जायरात भार्ती जनता पार्टी ने सरकारे करवी जूई जे प्रकारे भारती जंता पार्टी ना रास्टी अध्यक्ष एनि मन मानि गुजरात मा करावे जे त्यारे मारे बगुँ लाबी वात नदी करवी आपने राहूल जी ने सांबर वाचे आप सव मोटी संख्यामा आव्या अने राहुल जीने माटे जे प्रेम दाख्यों ये माटे अथरा रदय थी अंसर थी आपने नमन करी वंदन करने र विर्मुचू जाए हीन जाए जाए गरवी गुजरात पर भार कोष्टकिया यु़rection आधार्स अने घर्मुचय हमि गुजरात ना पनोता पुत्र आदरनिया श्री राहुल जी ने अपने साव संभ दनकरवा अमन्थन आपके जिये आदरनिया राहुल जी आदरनिया राहुल जी राहुल जी तुमा अगे बढ़ो कर दो कर दो कर दो कर दो भरत भाई जोलांकी जी नमस्कार शंकर सिंग अगेला जी मदू सूदन मिस्त्री जी शक्ति सिंग गोहिल जी अर्जुन भाई मुडवादिया जी सिधार्ट पतेल जी मुकुल वासनेक जी अश्विनी सेकरी जी सजन वर्मा जी दिपक बाबरिया जी परेश धनानी जी इश्रद मिजड़ा जी प्रभात अवियाद जी किर्टी सिंग जाला जी कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब कार्य करता भाईयों और बहनों प्रेश के हमारे मित्रों चत पे जो लोग बैटे हैं खड़े हैं और स्टेज के पीछे जो लोग हैं आप सब का यहां बहुत बहुत दिल से स्वागत सरदार पटेल जी की कर्म भूमी में बर्दोली, सत्यगरा, जाहुई वहां आकर मुझे बहुत खुशी हो रही है आपने देश को दूद की क्रांती दी वाइट रेवलूशन दिया और आपकी मेहनत ने मट्टी को सोना में बदल दिया है पूरा देश दिल से आपको धन्यवाद करता है मैं आज आप से दिमॉनेटाइजेशन के बारे में थोड़ी बात करना चाहता हूँ यह जो कॉंग्रेस पार्टी हिंदुस्तान से भरष्टचार को मिटाना चाहती है हटाना चाहती है और मैं यहां इस्केट से कहना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोधी जी की सरकार ने अगर भरष्टचार के खिलाब कोई भी कदम उठाया चोटा कदम या बड़ा कदम कॉंग्रेस पार्टी उनका पूरा सेंट पर सेंट समर्थन करेगी मगर बी मॉनिटाइजेशन का जो निर्ने था वो ना काले धन के खिलाब था और ना भरष्टचार के खिलाब वो हिंदुस्तान के 99 प्रतिशद, इमांदार, गरीब, मेहनती लोगों के खिलाब निन्ने था धाई साल से नरेंद्र मोदी जी की सरकार हिंदुस्तान में है और उससे पहले नरेंद्र मोदी जी गुजराद के चीफ मिनिस्टर थे धाई साल में उन्होंने हिंदुस्तान के गरीब लोगों पर कमजोर लोगों पर मिडल क्लास के लोगों पर आकरमन किया है हिंदुस्तान के किसानों ने उनसे सिर्फ तीन चीज़ें मांगी थी कर्जा माफ बिज्ली पिल हाफ और अनाज के लिए सबजी के लिए सही दाम दाइस साल से मांग रहे हैं हर रोज कोई न कोई किसान आतम हत्या करता है पंजाब में, हर्याना में, गुजरात में, राजिस्तान में हर रोज किसान के परिवार डर के जीते हैं किसानों के बच्चे डरते हैं कि वो दिन ना आए कि मेरे पिता आतम हत्या करें उनको अपना भविष्य नहीं दिखाई दे रहा है और नरेंदर मोदी जी क्या करते हैं जो किसानों ने मांगा वो नहीं दिया और उल्टा किसान की जमीन खिजिने की कोशिश करते हैं हम जमीन अधिकरन बिल लाए निया बिल लाए किसान की रक्षा करने के लिए और तीन बार तीन बार नरेंद्र मोधी जी ने स्वयम उस बिल को खतम करने की कोशिश की ओर्डिनन्स के माधियम से छुपकर यह हमारे आदिवासी भाई आएं मध्यप्रदेश में 36 गड़ में जारकड में बीजेपी की सरकार है आदिवासीों से वो जल, जंगल और जमीन चीनने का काम करते हैं और कोई भी आदिवासी अपने हग के लिए खड़ा हो जाए कोई भी आदिवासी अपनी जमीन को बचाने की कोशिश करे अपने जल के लिए लड़े तो उसको गोली से गिरा मारते मजदूरों का नरेंद्र मोदी जी ने पारलिमेंट हाउस में लोक सबा में हमारे सामने मज़ाक उड़ाया पुरे देश के सामने उन्होंने कहा मजदूर गड़ा खोदते हैं नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्टान का मजदूर गड़ा नहीं खोदता है हिंदुस्टान को बनाता है अपने खून पसीने से बनाता है आपने उनसे नरेगा चीना नरेगा का मज़ा कुड़ाया और यहाँ गुजराच की मैं बात करता हूँ गलेतों को आप यहाँ पर बारते हो कुचलते हो दर के रहते हैं वो पार्टीदारों ने पार्टीदारों ने शांती से भाई चारे से अपना अंदोलन किया उन्होंने हिंसा किसी से नहीं की शांती से उन्होंने अपना अंदोलन किया और आपने उनकी महिलाओं को और उनके बच्चों को मारा आपकी सरकार ने उनकी पिटाई की लाटियों से उनको मारा गोलियों से उनको मारा ये नरेंद्र मोधी जी की सरकार की सच्चाई है किसकी सरकार आपने चलाई चुने हुए लोगों की सरकार आपने गुजरात में चलाई और दिल्ली में भी आप चुने हुए 15-20 लोगों की सरकार चलाते हो देश को आपने दो भागों में बाटने का काम किया है एक तरफ एक प्रतिशद अमीर लोग और दूसरी तरफ निन्यानवे प्रतिशद हिंदुस्तान की जनता, इमानदार लोग, किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार, मिडल क्लास के लोग पिछले ढाई साल में, नरेंद्र मोदी जी की पॉलिसीज ने, हिंदुस्तान के एक प्रतिशद अमीर लोगों को, हिंदुस्तान का साथ प्रतिशद धन पकड़ा दिया है ये मेरा आकड़ा नहीं है, ये नरेंद्र मोदी जी की सरकार का आकड़ा है एक प्रतिशद अमीर लोगों को, हिंदुस्तान का साथ प्रतिशद धन, नरेंद्र मोदी जी की पॉलिसीज ने पकड़ा दिया है उससे भी आगे जाना चाहता हूँ पचास परिवारों को, हिंदुस्तान के दन का सबसे बड़ा भाग, नरेंद्र मोदी जी ने दिलवाया है ये कौन लोग है, ये वही लोग है, जो नरेंद्र मोदी जी के साथ जहाज में उस्ट्रेलिया जाते है जहाज में अमरीका जाते है चीन जाते है नरेंद्र मोदी जी काला धन हिंदुस्तान के 99 प्रतिशत इमानदार लोगों के पास नहीं है काला धन इन पचास परिवानों के पास है काला धन हिंदुस्तान के एक प्रतिशत अमीर लोगों के पास है काला धन क्या है और कहां है all cash is not black and all black money is not in cash हिंदी में सारा cash काला धन नहीं है और सारा काला धन cash में नहीं है फिर से एंडिये की सरकार कहां कड़ा सिर्फ छे प्रतिशत काला धन cash में है सिर्फ छे प्रतिशत काला धन cash में है 94 प्रतिशत काला धन रियल एस्टेट में है सोने में है हीरो में है और फिदेशी बैंक अकाउंटों में है एक प्रतिशत अमीर लोगों के पास है यह बात नरेंद्र मोदी जी को बहुत अच्छी तरह मालूम है आप मुझे पूछोगे कैसे मालूम मैं आपको बताता हूं चुनाव से पहले 2014 में नरेंद्र मोदी जी ने बहुत भाशन दिये हर भाशन में उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान का काला धन विदेशी बैंक अकाउंटों में है लाको करोर रुपिया लोग चोरी करके विदेश ले गए है सुच्छर लैंड में बाकी देशों में बैंक अकाउंट में पढ़ा है नरेंद्र मोदी जी ने वाइदा किया था कि वो इस पैसे को वापिस लाएंगे हर बैंक अकाउंट में 15 लाक रुपे डाल के दिखाएंगे नरेंद्र मोदी जी ने कैश की बात नहीं की थी और ये सच्चाई है, जादा से जादा काला धन विदेशी बैंक अकाउंट में है, अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, यहां कितने लोगों को अपने बैंक अकाउंट में नरेंद्र मोदी जी ने पंद्रा लाग रुपय दिलवाए, यहां कोई एक यक्ति है, जो कह सकता है, नरेंद्र मोदी जी ने मुझे काला धन दिलवाया, बैंक अकाउंट में पंद्रा लाग रुपय डलवाए, एक यक्ति नहीं है, दुर सा सवाल, आपने मालिया और मोदी का नाम सुना है, ललित मोदी का, वो हिंदुस्तान में है, लंडन में, वो यहां क्यों नहीं आए वापिस, तीसरा सवाल, नरेंद्र मोदी जी, स्विचल लैंड की सरकार ने, आपको स्विस बैंक अकाउंट होल्डर्स की लिस्ट दे रखी है, स्विचल लैंड की सरकार ने, नरेंद्र मोदी जी को, सब नाम भेज रखे हैं, स्विस बैंक अकाउंट होल्डर्स की, हम जानते हैं क्योंकि पार्लमंट में, हमने ये सवाल पूचा है, और उन्होंने ये हमें बताया है, नरेंद्र मोदी जी, आपके पास वो लिस्ट है, उन चोरों के नाम आपके पास हैं, वो नाम आपने पार्लमंट में रखे, क्यों नहीं? वो आप पार्लमंट में नाम क्यों नहीं रखते हो, उन लोगों को आप बचा क्यों रहे हो, आप जवाब दो हमें, बी मॉनेटाइजेशन के बाद नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने विजह मालिया जी को बारा सो करोर रुपए की टॉफी खिलाई बारा सो करोर रुपए का उनका कर्जा माद किया आप हमें बताईए इस चोर का आपने पैसा क्यों माद किया लोग सवाल पूछने लगे जहां भी मैं जाता था लोग कहते थे भाया नरेंद्र मोदी ने जूट बोला मुझे पकड़के कहते थे राहुल जी मेरा पंद्रा लाग रुपए कब आएगा मेरा पंद्रा लाग रुपे कब आएगा नरेंद्र मोदी जी ने जूट बोला पूरे हिंदुस्तान का बेवकूफ बना दिया लोगों के दिल में ये आवाद रुटने लगी नरेंद्र मोदी जी को घबराठ हुई और उन्होंने एक नया ड्रामा शुरू किया एक नया इवेंट मेगा इवेंट सर्जिकल स्ट्राइक और करप्शन काले धन पे सर्जिकल स्ट्राइक सिरफ 6 पर्सेंट काले धन पे पता नि क्या कारण था मगर मोदी जी ने अपना निशाना 94 प्रतिशद काले धन पे नहीं लगाया पता नहीं क्या कारण था 6 परसेंट काले धन पे निशाना लगाया नरेंद्र मोदी जी ने एक प्रतिशद हिंदुस्तान के अमीर लोगों पर निशाना नहीं लगाया 99% हिंदुस्तान के इमानदार लोगों पे निशाना लगाया नरेंद्र मोदी जी ने अपना निशाना उन पचास परिवानों पे नहीं लगाया नरेंद्र मोदी जी ने अपने ब्रश्चाचार की लड़ाई हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के मजदूर हिंदुस्तान के छोटे दुकानदार हिंदुस्तान के मिडल क्लास के लोगों पर करी दूसरे महायुद में बम गिराने का एक नया तरीका निकाला गया था इसे फायर बॉमिंग कहा जाता था तीन चार सो जहाज उपर से आते थे आग वाले बं लेकर आते थे और बीस पच्चिस मिनट में बं गिरा देते थे उपर से शहर का शहर मिंटों में जल जाता था खतम हो जाता था रोटर डैम को टोक्यो को ड्रेजडन को ऐसे जलाया आठ बजे रात को होती थी फायर बॉमिंग आठ बजे रात को तोक्यो की फायर बॉमिंग में हिरोशिमा से जाड़ा लोग मारे गए थे जो काम आटम बंब नहीं कर पाया वो काम फायर बॉमिंग ने तोक्यो में कर दिखाया था नरेंद्र मोदी जी आपने ये सर्जिकल स्ट्राइक नहीं किया आपने हिंदुस्तान के गरीब लोगों पर कमजोर लोगों पर फायर बॉमिंग की है फायर बॉमिंग आर्ट की बॉमिंग और खूդ इसको लगी ये जो हमारी महिला मैठी हैं कि इन्होंने जो पैसा बचाया था अपने बच्चों के लिए अपने बहुशु के लिए उस पैसे को आपने जलाया नरेंद्र उदी जी इनके पैसे को आपने जलाया इतने भविश्य को आपने जलाया किसान जब बीच खरीता है जब खाद खरीता है वो चेक बुक से नहीं खरीता है वो कैसे करीता है कैसे आपने उसके हाद से उसके पसीने का पैसा खीचा और उसको जलाया जब मजदूर काम करता है दिन भर अपना पसीना देता है मोदी जी उसे डेबिट कार्ड में पैसा नहीं मिलता उसे कैश में पैसा मिलता है कैश में उसके कैश को आपने जलाया आपने विकास की बात की रोजगार देने की बात की आपने कहा था नरेंडर मोदी जी आएंगे तो पूरे देश को साल में दो करोर रोजगार दिलवा के दिखाएंगे हमने पार्लिमेंट में पूछा और आपने बताया, NDA के मंत्री ने बताया कि साथ साल में सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है आज आपके डी मॉनटाइजेशन ने आपके फायर बॉमिंग ने गुजरात में कंस्ट्रक्शन की इंडस्री को खतम किया एंजिनियरिंग की इंडस्री को खतम किया टेक्स्टाइल की इंडस्री को खतम किया पावर लूम की इंडस्री को खतम किया हीरों की इंड़स्री को खतम किया ट्रांसपोर्ट की इंड़स्री को खतम किया और जो सफेद दूद की करांती लाए थी गुजरात की महिलाए लाए थी उस पर आपकी नोट बंदी ने चोट मारी मोधी जी आप यहाँ आए थे आप यहाँ आए थे और आपने भाश्यन किया और आपने कहा कि गेनाबाई पटेल जी ने इतने बड़े बड़े अनार पैदा किये मोधी जी नोट बंदी से पहले गेनाबाई पटेल जी किये अनार 120 रुपे प्रती कीलो में बिखते थे आपकी फायर बॉमिंग के बाद 35 रुपे कीलो बिख रहे हैं 35 रुपे कीलो फिर आपने यह फायर बॉमिंग की इसका कोई ना कौई लक्ष तो होगा आपने यह आपने जो किया इसके पीचे कोई सोच होगी मैं आपको यहां इस मीटिंग में हँप फायर बॉमिंग के पीच最ोंच के बारे मैं बताना चाहता हूँ किसान या मिडल क्लास का व्यक्ति अगर बैंक से लोन लेता है और पैसा वापिस नहीं देता है तो उसे जेल में डाल दिया जाता है उससे उसकी प्रॉपर्टी चीन ली जाती है उसका घर चीन लिया जाता है मगर अगर हिंदुस्तान के एक प्रतिशद अमीर लोग बैंक से लाकों क्रोन रुपया लें और वो पैसा वापिस ना दें तो उन्हें चोर नहीं कहा जाता है उन्हें डीफॉल्टर कहा जाता है उसे नौन पर्फॉर्मिंग एसेट कहा जाता है इन पचास परिवारों ने इन एक प्रतिशद अमीर लोगों ने हिंदुस्तान के पब्लिक सेक्टर बैंक से लाकों क्रोन रुपया लोन लिया और आज बैंक का आठ लाकों क्रोन रुपया8 लाको क्रोन रुपया उन्होंने ले रख jeśli व्हों वापिस नहीं दे रहे हैं 8 लाकों क्रोन रुपया मतलब 35 क्रोन रुपय की नारेगा चलता एक साल का अप अनदास लगा दो तो आठ लाक करोड रुपया कितना होता है अ कि नरेंद्र मोधी जी चाहते हैं कि ये आठ लाक रुपया इनका करदा माप हो इस बैंक बंद पड़े हुए है इस आठ लाक करोड रुपय के कारण बैंक लोन नहीं दे सकते हैं नरेंद्र मोधी जी को इन लोगों से आठ लाक करोड रुपय लेना चाहिए मगर नहीं ले सकते हैं क्यूंकि इन्हीं लोगों ने नरेंद्र मोधी जी को बनाया इनी लोगों ने नरेंद्र मोदी जी की मार्केटिंग की इनी लोगों ने नरेंद्र मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाया तो नरेंद्र मोदी जी इन से पैसा नहीं ले सकते हैं तो नरेंद्र मोदी जी ने एक निया तरीका निकाला बैंक को चालू करने का आठ लाग करोर रुपे को माफ करने का एक नया तरीका डी मॉनिटाइजेशन गरीबों से उनका उनसका पैसा लो और उस पैसे को बैंक में फसाओ छे साथ महीने उस पैसे को बैंक में फसाओ और गरीबों के पैसे के बल पर आठ लाख करोर रुपए माफ करवाओ ये है नोट बंदी का सचा लक्ष अब आग मोहोगे इसका सबूत दो मैं आपको देता हूँ किसान ने नरेंद्र मोदी जी से करदा माफ करने की मांग करी हमने सत्तर हनार करोर रुपया माफ किया था एक महीना में ने यूपी में दौरा किया किसान के लिए किसानों के लिए नरेंद्र मोदी जी ने उनका करदा माफ नहीं किया मगर पिछले धाई सालों में नरेंद्र मोधी जी ने पंद्रा उद्योग पतियों का एक लाख चालिस हजार क्रोर रुपिया माद किया है करजा माद किया है डी मॉनेटाइजेशन का लक्ष गरीबों से पैसा खीचो अमीरों को सीचो 99 प्रतिशद इमानदार लोगों से पैसा खीचो एक प्रतिशद अमीर लोगों को पचास परिवारों को सीचो ये है लक्ष नोटबंदी का राजनाज सिंग जी खड़े हुए पार्लिमंट में कहते हैं पॉलिसी अच्छी थी मैंने आपको भी दिखाया कि पॉलिसी किसान गरीब मिडल क्रास के विरोध थी पचास परिवारों की और एक प्रतिशद अमीर लोगों के लिए की मदद करने की पॉलिसी थी राजनाज सिंग जी आप नरेंद्र मोदी जी को समझे नहीं कुछ समय पहले वागेला जी मेरे पास आये थे मैं काफी खुश हूँ कि यहां आज बैटे हैं मैंने उनसे पूछा बागेला जी आप बताईए नरेंद्र मोदी जी के बारे में मुझे बताईए अब हसने देखिए और इन्हों ने मुझे बोला राहूल नरेंद्र मोदी जी मेगा इवेंट मास्कर है अब वो किसी चीज़ कभी इवेंट कि मगर ऊघर यह बात मैं आपको बताता हूँ कि जब वो इवेंट बनाता है तो उसकी ब्लानिंग बड़ी जबरदस्त होती है उसकी प्लैनिंग बहुत बढ़िया होती है अब सुनिये मैं आपसे दो-तीन सवाल पूछता हूँ नोट बंदी का लक्ष गरीबों का पैसा जादा से जादा समय बैंक में रहे कि उसके बल पर हम पचास वो पचास परिवारों का करजा कर सकें अब मैं आपसे दो-तीन सवाल पूछना चाहता हूँ अगर दो हजार रुपए का नोट कि एटियेम में चलता तो आपका पैसा बैंक में रहता नहीं रहता अगर आपके उपर 24,000 रुपए की विद्रॉल लिमिट नहीं लगती तो आपका पैसा बैंक में रहता अगर सो बार नियम नहीं बदलते आपका पैसा बैंक में रहता और अगर समय पे 500 रुपए और 1000 रुपए के नोट प्रिंट होते तो आपका पैसा बैंक में रहता नहीं रहता नरेंद्र मोधी जी की प्लैनिंग का लक्ष ये था कि जाधा से जाधा समय आपका पैसा आपके कून पसीने का पैसा आपके जेब से निकाला हुआ पैसा आपके घरों से चीना हुआ पैसा बैंक में छे साथ महीने के लिए रहे कि वो इन लोगों का करजा माद कर सके ये है नोट बंदी की सचाई शुरुआत की नरेन मुदी जी ने कहा काले धन के खिलाफ लड़ाई है और उन्हें ने कहा देखो साड़े चौदा लाग साड़े चौदा लाग रुपए हजार और पांच सो के नोट में है बहुत सारा काला धन वापिस नहीं आएगा और जो काला धन वापिस नहीं आएगा वो नरेंद्र मोदी गरीमों को देगा ये नरेंद्र मोदी जी ने कहा एक महीने में पता लग गया कि सारा का सारा काले धन वापस आ गया नरेंडर मोधी जी के डी मॉनिटाइजेशन ने हिंदुस्तान के सब चोरों के पैसे को काले धन से सपेद में बदल दिया उसके बास नरेंडर मोधी जी ने काले धन की बात बंद कर दी काला धन के बारे में भूल गए और कहते हैं आतंकवाद के खिलाफ नरेंडर मोधी ने एक्शन लिया बहुत बड़ी आबाद दो दिन बाद हमारे वीर सिपाई आतंकवादियों को मारते हैं आतंकवादियों के जेब में से 2000 का चमकता हुआ नया नोट एक गड़ी इस साइड दूसरी गड़ी इस साइड नरेंडर मोधी जी ने आतंकवाद की बात बंद कर दी उधर से दोड़ के निकले नकली नोट के पीछे भाईया नकली नोटों के खिलाफ हमने लड़ाई लड़ी हमने राजसभा में हमारे लोगों ने सवाल पूछा बताईए उनके मंत्री से पूछा बताईए हिंदुस्तान में नकली नोट कितने हैं काउंटर फिट नोट कितने हैं सो रुपए में से कितने नकली हैं उनका जवाब आता है पार्लमंट राजसभा में सो रुपए में से दो पैसे नकली हैं पूरे हिंदुस्तान में चार सो क्रोर रुपए में नकली हैं मोदी जी उद्व से दोड़े निकले कैशलेस एकॉनमी के और गए चलो भीका कैशलेस की बात करते हैं कैशलेस की और भगो चलो ब्लाक मनी से भगो आतंगवाज की और आतंगवाज से भगो नकली नोट की और नकली नोट से भगो चैशलेस एकॉनमी की और मोदी जी हिंदुस्तान की 99% जनता को तो आपने कैशलेस बनाई दिया उनके कैश को तो आपने जला दिया हसते हुए जलाया हसते हुए पॉप कॉंसर्ट में कहते हैं मैंने हजार रुपए और पांच सो रुपए का नोट रद्दी कर दिया कादस बना दिया करोनो लोगों पर फायर बॉमिंग की चोट मारी और हसी आ रही है आपको कैशलेस एकॉनमी के बारे मैं आपको बताता हूँ आज अगर आप किसी दुकान में जाएं कुछ खरीदें ठीक खेर आज तो नहीं जा सकते हैं क्योंकि आज तो आपके पास क्याश ही नहीं है मगर मगर अगर आप दी मॉनिटाइजेशन से पहले जाते जेब से सो रुपए निकालते किसी दुकानदार को देते तो आपका सो रुपए दुकानदार को जाता मोदी जी की कैशलस दुनिया में आप अपना सो रुपए निकालोगे फोन पे और दुकानदार को दोगे बीच में से 5% कमिशन उन्ही एक प्रतिशाद अमीर लोगों को उन्ही 50 परिवानों को मिलेगा यह है नरेंद्र मोदी जी की कैशलस एकॉनमी कि आपके खून पसीने के पैसे में से भी कही ना कहीं 5-6% कमिशन निकाल के उनको कैसे दूँ अब नरेंद्र मोदी जी आप कैशलस से स्वारी आप काले धन से नकली पैसे पे गए नकली नोटों पे गए गए नकली नोटों से आप आतंकवाइद पे गए आतंकवाइद से आप कैशलस पे गए आपने मुझे पार्लमंट हाउस में बोलने नहीं दिया आप जैसे मैंने अभी भाशन दिया जैसे यह लोग यहां खड़े हैं पार्लमंट में आप मेरे सामने खड़े होने के लिए त्यार नहीं उत्ते पता नहीं क्या कारण था पता नहीं क्या कारण था अब आपको बताता हूँ कोई भी बिजनस चलाता है दुकानदार छोटी सी दुकान चलाता है बड़ी कंपनी चलाता है वो अपना रेकॉर्ड रखता है सही बात है न वो रखता है कि कितना पैसा हमने किसको दिया किसको उधार किया किससे हमने पैसा लिया किसको हमने पैसा दिया 22 नोवेंबर 2014 22 नोवेंबर 2014 सहारा कंपनी परे ग्रेड हुई बहुत बड़ी कंपनी है इंकम टैक्स डिपार्टनेंट ने उन पर रेड की वहां उनको सहारा के रेकॉर्ड मिले सहारा के रेकॉर्ड में जो लिखा था मैं आपको बताता हूँ इंट्रियां थी रेकॉर्ड में 30 अक्तोबर 2013 धाई करोर रुपया नरेंद्र मोदी जी को दिया गया 12 नोवेंबर 2013 पाच करोर रुपया नरेंद्र मोदी जी को दिया गया 27 नोवेंबर 2013 दाई करोर रुपया नरेंद्र मोदी जी को दिया गया 29 नोवेंबर 2013 पाच करोर रुपया नरेंद्र मोदी जी को दिया गया ये सब रेकॉर्ड में है, इंकम टैक्स के पास ये रेकॉर्ड है, 6 दिसंबर 2013 पाँच करोर रुपया नरेंद्र मोधी जी को दिया गया, 19 दिसंबर 2013 पाँच करोर रुपया नरेंद्र मोधी जी को दिया गया, 13 जनवरी 2014 पाँच करोर रुपया नरेंद्र मोधी जी को दिया गया 22 पपररी 2014 पाच करोर रुपया नरेंद्र मोधी जी को दिया गया छे महीने में नो बार सहारा के लोगों ने अपनी डाइरे में लिखा है कि हमने नरेंद्र मोधी जी को पैसा दिया है अब नरेंद्र मोधी जी आप दो तीन चीज़े मुझे बताईए ये जो रेकॉर्ड है सहारा का धाई साल से इंकम टैक्स डिपार्टमन्ट के पास है इस कागज पे income tax लोगों के दसकत है income tax लोगों ने कहा है इन कागजों पे inquiry होनी चाहिए डाई साल से inquiry क्यों नहीं हुई और ये जो नौ बार ये कह रहे हैं कि आपको पैसा दिया गया है क्या ये सच है या जूट है आप देश को बताईए आपने पूरे देश को लाइन में रखा आपने पूरे देश से उनकी यमानदारी पर सवाल उठाया उनकी कमाई पर सवाल उठाया अब मैं देश के और से पूछ रहा हूँ इन महिलाओं के और से पूछ रहा हूँ हिंदुस्तान के किसानों से और से पूछ रहा हूँ क्या ये इंफर्मेशन जो इंकम टैक्स डिपार्टमन के पास है क्या ये सच है और अगर ये सच है तो इस पे इंक्वाईरी कब होगी दूसरी बार यहां खतम नहीं होता है यहां खतम नहीं होता है अभी और है अभी और है एक सिकन एसा ही एक कंप्यूटर रेकॉर्ड बिर्ला कंपनी का उसमें साफ लिखा हुआ है गुजराथ सी एम पच्चीस करोड बारा करोड हो गए बाकी क्वेस्चन मार्क नरेंद्र मोदी जी आप हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री हैं आपके उपर यह सवाल उठाए जा रहे हैं इंकम टैक्स डिपार्टमन्ट के सिगनिचर इन कागजों पे हैं वो हम आपको दिखा देंगे पूरी दुनिया को दिखा देंगे अब आप देश को बताओ स्वायम बताओ कि यह सच है या नहीं और और एक आप इंडिपेंडेंट इंक्वाइरी इस मामले पे करवाओ पता लगाया जाए कि इस डाइरी में जो लिखा है इस रेकॉर्ड में जो है यह सच है या नहीं यह हमारे प्रधान मंत्री पर सवाल उट रहा है और इसका जवाब मिलना चाहिए आप सब यहाँ आए इसके लिए आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप से मैं चर्चा कर पाया आपने इतना प्यार दिखाया मुझे धन्यवाद जेहिंद नमस्कार अल इंडिया कॉंग्रेस कमीटी ना आपना सब्सक्रा आजणिया गुजरात ना पनोता पाउत्र इंदुस्तान नो भविश्य युआनोना महिसाईवा आजणिये राहुल जी प्रदेश कॉंग्रेस समिती ना आमंत्रण ने मान आपी ने पदार्या गुजरात नी अने खासकरी ने उत्तर गुजरात नी प्रजानी लागणी ने मान आपी ने पदार्या इटला माटे आप सव वती आ राहुल जी नो खूब खूब आपार मानूचू साथे साथे प्रदेश कॉंगरेस कमिती है गुज्यात मां महिस्तारा ने पसंद करी ने राहुल जी नी सवानो आयोजन करिऊ एमनो गुज्यात प्रदेश कॉंगरेस नो पन एटलो जापार मानूचू अने खास करी ने विशेषा पार मानूचू गुज्यात नी प्रजा अने उत्तर गुज्यात नी प्रजानो कि जने टूकमा आतों मुटी सफ़ड सफ़ा बनावी जई ही जई बर कि जने और दालनंबस्त कि जया ऍरड़ करते होड़ म Gesetzentwurf कि जने खेले़ कि जने अन्यान है कि अवपनां तो कि और पे खूप हम जो गगजा कि नन्यूश को घूँ है